Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज हम organic chemistry का Ipso attack के बारे में जो टॉपिक है इसे कंप्लीट करेंगे। और मोस्ट टाइम टॉपिक है गाइस, हमेशा के सामने आते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको कोई organic chemistry से कोई टॉपिक चाहिए तो आप उससे कमेंट कर दीजिएगा, या तो फिर टेलीग्राम जो ग्रुप है और चैनल है उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, तो उसमें भी आप मुझे बता सकते हैं। और M.Sc Chemistry के ऑल सेमेस्टर के नोट्स परचेस करने के लिए आप मुझे whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में whatsapp नंबर शेयर कर दूंगी। तो चलिए देखते हैं आगे। तो क्या कह रहे हैं, सामान्य प्रतिस्थापित बेंजीन शून्य पर दूसरे समूह द्वारा प्रतिस्थापित आर्थो मेटा या पेरो स्थिति पर हो, होता है। इसमें कह रहा है कि जो प्रतिस्थापित बेंजीन जो होता है वो शून्य पर दूसरे समूह द्वारा प्रतिस्थापित प्रतिस्थापन आर्थो मेटा या पेरा स्थिति पर होता है, परंतु जब यह देखा गया है कि जिस कार्बन पर प्रतिस्थापित उपस्थित है उस पर भी दूसरे समूह द्वारा आक्रमण हो सकता है। इसमें कह रहा है कि मान लीजिए प्रतिस्थापित बेंजीन है, जैसे कि आर्थो मेटा और पेरा। अगर आपने ये टॉपिक नहीं देखा है आर्थो पेरा रेट, रेटियो वाला, यहाँ पर देखिएगा, ये देखिए, तो इसका वीडियो मैंने ये नेक्स्ट पीछे ही डाला है, तो ये आप पहले वीडियो देख लीजिएगा आर्थो पेरा और मेटा पोजीशन का मोस्ट टाइम टॉपिक है, ये भी हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं। तो उसका वीडियो आप पहले देखिए, उसके बाद में ही ये वाला देखिएगा तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो वो जो आर्थो मेटा और जो आर्थो मेटा जो बेंजीन होते हैं या पोजीशन होती है, वो जो वो बेंजीन जो होते हैं उसमें जो एग्जाम्पल में दिए जाते हैं प्रतिस्थापित बेंजीन होते हैं। ठीक है, मैं क्या कह रही हूँ, ये जो आर्थो पेरा और जो मेटा पोजीशन वाले जो बेंजीन होते हैं, ठीक है, मतलब कि मान लीजिए पोजीशन है किसकी, बेंजीन में आर्थो मेटा और आर्थो पारा मेटा एक क्या है, पोजीशन है बेंजीन में। ठीक है, बेंजीन में अगर जो कार्बन एटम होते हैं वो किस पोजीशन में उपस्थित है, वो उसके लिए हमने एक उनको नाम दिया है मेटा पारा और, और मेटा पारा और ऑर्थो। ठीक है, लेकिन इसमें कह रहा है कि प्रतिस्थापित बेंजीन, अब वो जो बेंजीन होते हैं वो क्या होते हैं, प्रतिस्थापित होते हैं। ठीक है, जो क्या होते हैं शून्य पर दूसरे समूह द्वारा प्रतिस्थापित आर्थो मेटा या पेरा स्थिति पर होता है। ठीक है, लेकिन अब इसमें कह रहा है कि जो प्रतिस्थापित बेंजीन होते हैं वो भी क्या होते हैं, उन पर भी क्या होता है, दूसरे समूह द्वारा आक्रमण हो सकता है। ठीक है, <clears throat> तो इस प्रकार के आक्रमण को क्या कहते हैं हम, Ipso attack कहते हैं। ठीक है, इतनी बात आई समझ में। इसका नाइट्रीकरण की अभिक्रिया में अध्ययन किया गया है, इसे निम्न प्रकार से दर्शाया जा सकता है। तो इतनी बात समझ में मैं क्या बोल रही हूँ, एक बार फिर से आपको अच्छे समझाने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले हम ऑर्थो पेरा और मेटा के बारे में बात करते हैं। तो एक बेंजीन होता है, ठीक है, हम मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ।
तो मान लीजिए ये एक बेंजीन है, तो यहाँ पर जो हम लोग पहले ऑर्थो पोजीशन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए ये कार्बन है, ये भी कार्बन है, अगर ये पास पास कार्बन है तो ये कहलाएगी ऑर्थो पोजीशन, ठीक है, ये ऑर्थो होगा। अगर मान लीजिए इसको हमने कट कर दिया यहाँ पे, ये एक, यहाँ पर एक कार्बन है और यहाँ पे एक कार्बन है, ठीक है। अगर ये आमने सामने कार्बन उपस्थित है तो इसको हम कहेंगे पारा पोजीशन, ठीक है। और अगर अब हमने इसको कट कर दिया, अब मान लीजिए यहाँ पर एक कार्बन है, यहाँ पर एक, यहाँ पर कार्बन नहीं है और फिर यहाँ पर कार्बन है, मतलब एक कार्बन यहाँ पर है, यहाँ पर छोड़ दिया, फिर दूसरे में कार्बन है, फिर इसको छोड़ देंगे तो ये तीसरे में कार्बन है। तो इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे, मेटा पोजीशन कहते हैं। तो ये सारी पोजीशन कहाँ पे बनती है, बेंजीन में बनती है, ठीक है। अब बेंजीन में ये पोजीशन बनती है तो इसमें क्या कह रहा है कि जो प्रतिस्थापित और ये जो बेंजीन होते हैं वो क्या होते हैं, प्रतिस्थापित होते हैं, ठीक है। अब प्रतिस्थापित बेंजीन होते हैं तो इसमें क्या कह रहा है कि अगर प्रतिस्थापित बेंजीन में भी दूसरे समूह द्वारा आक्रमण हो सकता है, ठीक है। तो इस आक्रमण को या इस अटैक को क्या कहेंगे हम, Ipso attack कहते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में हम इसका नाइट्रीकरण की अभिक्रिया यहाँ पर दी गई है, मतलब एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो उसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा एक बेंजीन है, ठीक है, और यहाँ पे रिएक्शन हो रही है NO2 के साथ, दूसरे बेंजीन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दूसरे जो समूह है वो यहाँ पे अटैक करता है, तो ये इस तरह से ये रिएक्शन बन जाती है यहाँ पर, ठीक है। ये रिएक्शन, जो दूसरा समूह है, जो दूसरा समूह यहाँ पर अटैक करेगा तो इसको ही क्या कहते हैं हम, Ipso attack कहते हैं। और जब ये अटैक करते हैं तो इस तरह से ये पोजीशन बन जाती है, तो इसको आप अच्छे से लिख लीजिएगा, ठीक है। ये दूसरी और ये दूसरी रिएक्शन है, इन दोनों को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो क्या कह रहे हैं अब, इस प्रकार Ipso आक्रमण में निम्न संभावनाएं हो सकती है। तो प्रथम संभावना क्या है कि C six H five two पर N A two plus ion के आक्रमण से बनने वाला arenium ion N O two plus का त्याग करके पुनः C C six H five two में परिवर्तन हो जाए, ठीक है। यहाँ पे आ, क्या है, सी सिक्स एच फाइव और टू पर एन ओ टू आयन के आक्रमण से, मतलब यहाँ पर क्या है एन ओ टू जो एन ओ टू प्लस जो आयन होते हैं वो आक्रमण करते हैं, ठीक है। तो ये जो आक्रमण करते हैं तो ये कौन से आयन होते हैं, अरेनियम आयन होते हैं, ठीक है। इन्हें अरेनियम आयन कहते हैं। अरेनियम का टॉपिक भी मैंने अभी अपलोड कर दिया है, तो उसको भी आप चेक कर लीजिएगा। मोस्ट टाइम टॉपिक हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं। तो क्या कह रहे हैं कि अरेनियम आयन NO2 का त्याग करके, ठीक है, जो अरेनियम आयन जब यहाँ पर जो बेंजीन के साथ अटैक करता है तो वो त्याग करता है और पुनः क्या कर लेता है, फिर C six H five two में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। तो ये प्रथम संभावना हुई। अब हम यहाँ पर दूसरी संभावना द्वितीय संभावना देखते हैं। तो अरेनियम आयन पहले से ही उपस्थित समूह, सॉरी ये जेड है, हाँ जेड है ये, ठीक है।
इधर भी आप देख लीजिएगा, इन, इसको मैंने वैसे जेड ही लिखा है, ठीक है, ये दो के जैसे दिख रहा था मेरे को, तो इस बात का ध्यान दीजिएगा आप। तो द्वितीय संभावना क्या है, अरेनियम आयन पहले से ही उपस्थित दो उपस्थित समूह जेड को त्याग कर C six C C six H five N O two बना ले, ठीक है। दो संभावनाएं हो रही है, या तो प्रथम संभावना यह है कि C six H five Z पर अगर एन ओ टू आक्रमण जो आयन है उसमें अगर आक्रमण से बनने वाला जो अरेनियम आयन बनेगा जो एन ओ टू प्लस होगा वह त्याग करके क्या कर लेगा, फिर से C six H five two Z में परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि ये हमारे पास एक कंपाउंड है और इसमें जब हम N A two plus ion से आक्रमण कराएंगे तो क्या हो जाएगा, उसका त्याग कर लेगा बेंजीन और फिर क्या हो जाएगा, सी सिक्स एच फाइव में परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। ये एक, एक संभावना है, ये इस तरह से हो सकता है। दूसरी संभावना ये है कि अरेनियम आयन पहले से ही उपस्थित होगा, ठीक है, मतलब यहाँ पर आक्रमण करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पहले से पहले से ही त्याग होगा और जेड को त्याग कर क्या बन बना लेगा ये, ये इसमें जेड को त्याग कर लेगा और क्या बना लेगा ये सी सिक्स एच फाइव और N O two plus, sorry इसमें प्लस हट जाएगा तो सी सिक्स एच फाइव और एन ओ टू बना लेगा, ठीक है, और जेड यहाँ पर त्याग कर लेगा, ठीक है। यहाँ पे एन ओ टू का त्याग हो रहा है और दूसरे में जेड का त्याग हो रहा है, इस बात की आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब आगे देखेंगे तो तृतीय संभावना देखते हैं यहाँ पर। तो क्या कह रहा है कि अरेनियम आयन पहले से उपस्थित समूह जेड का स्थानांतर निकट वाले कार्बन पर हो जाए और दूसरा अरेनियम आयन बन जाए तो एच प्लस का त्याग कर द्वितीय क्या कह रहे हैं फिर से पढ़ेंगे हम। ये जो अरेनियम आयन पहले से उपस्थित समूह जेड का स्थानांतर निकट वाले कार्बन पर हो जाए, ठीक है, मतलब कि जो बेंजीन में जो पास में जो कार्बन होते हैं उसमें पहले से स्थानांतर हो जाएगा किसका, जेड का, और दूसरे अरेनियम आयन बन जाए, ठीक है, और जो दूसरा जो आयन होगा वो अरेनियम आयन बन जाए तो क्या होगा, हाइड्रोजन प्लस का त्याग कर द्विप्रतिस्थापित उत्पाद बना लेगा फिर, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरा जो आयन होगा उसको उसमें हाइड्रोजन का त्याग कर लेगा और दूसरा क्या प्रतिस्थापित उत्पाद बना लेगा, ठीक है। इसकी संभावना बहुत ज्यादा कम होती है। इसमें कह रहा है फिर से समझने की कोशिश करते कि यहाँ पर देखिएगा एक अरेनियम आयन है हमारे पास पहले से ही, ठीक है। अब वहाँ पे समूह जो जेड का स्थानांतर निकट, अब यहाँ पे अरेनियम आयन है और यहाँ पर जेड का जो स्थानांतर है वो निकट वाले कार्बन के साथ हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा जो अरेनियम आयन बन जाता है उसमें जो हाइड्रोजन जो होगा, हाइड्रोजन एटम जो होगा उसका त्याग करके क्या कर लेगा, दु, जो द्वितीय प्रतिस्थापित उत्पाद बना लेगा, ठीक है। और ये वाली जो कंडीशन है ये बहुत कम होती है, ठीक है। अब चतुर्थ संभावना यहाँ पे है अरेनियम आयन में NO2 का स्थानांतर निकट वाले कार्बन पर हो जाए। <clears throat> तो यहाँ पर हम आपको पारा वाले पोजीशन पे ध्यान देना है कि जो पा, पारा वाली जो पोजीशन होती है तो अरेनियम आयन में जो NO2 प्लस का स्थानांतर निकट वाले कार्बन पर हो जाए, मतलब पारा में दो कार्बन पास पास में होते हैं ना, तो उसको ध्यान दीजिएगा। तो स्थानांतर पास वाले <clears throat> कार्बन पर हो जाएगा तो क्या होगा, और तहुपने की तहुपने की बनने वाले अरेनियम आयन एच प्लस का त्याग कर पारा की तरह यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये पारा है, ठीक है, लिखने में थोड़ी मिस्टेक हो जाती है। अब ये यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो और तभो में बनने वाला अरेनियम आयन हाइड्रोजन का त्याग कर पारा की तरह प्रतिस्थापित उत्पाद बना लेगा, ठीक है। यह उत्पाद NO2 के सामान्य आर्थो आक्रमण से भी बन सकता है। तो इसमें मान लीजिए कि यहाँ पर हम पारा पोजीशन की बात कर रहे हैं। अब क्या कह रहा है कि जो आर्नियम आयन होगा जो हाइड्रोजन का त्याग करके पारा पोजीशन की तरह ही प्रतिस्थापित उत्पाद बना लेगा, ठीक है। अतः यह उत्पाद NO2 के सामान्य आर्थो आक्रमण से भी हो सकता है। अब यहाँ पे जो पारा पोजीशन की बात हो रही तो यहाँ पे अगर आर्थो पोजीशन का आक्रमण होगा तो भी ये चतुर्थ जो संभावना है वो हो सकती है। अब पांचवी संभावना ये है कि <clears throat> अरेनियम आयन पर कोई नाभिक स्नेही पैरा स्थिति पर आक्रमण कर एल फोर योगात्मक उत्पाद बना ले। जो कार्बन जो बेंजीन जो होते हैं उसमें अरेनियम आयन पर कोई नाभिक स्नेही पैरा स्थिति पर आक्रमण कर लेगा, ठीक है। जो अरेनियम आयन होंगे वो पैरा स्थिति पर आक्रमण करके क्या कर लेगा, एल फोर योगात्मक उत्पाद बना लेगा, ठीक है। इस तरह से ये पांच संभावना यहाँ पर होती है, ठीक है। तो इसे क्या कहा जाता है, Ipso attack कहा जाता है। Ipso attack होने की ये संभावना दी गई है कि ये Ipso attack किस तरह किस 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 तरह से हो सकता है। तो I hope कि आपको ये नोट्स जरूर समझ में आ गए होंगे, और अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो मुझको कमेंट में भी बता सकते हैं, ठीक है। या फिर आप मुझे जो Teligram group है उसमें भी आप मैसेज कर सकते हैं, तो वहाँ पर भी मैं आपको समझाने की कोशिश कर दूंगी। सो I hope आपको ये नोट्स जरूर पसंद आए हो। सो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। कमेंट में जरूर बताइएगा आपको ये नोट्स कैसे लगे। और M.Sc Chemistry और सेमेस्टर के नोट्स परचेस करने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दूंगी। Thank you.